नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the Acute Traders में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा Banknifty की स्ट्रेटजी जो मैंने ग्रुप में भी शेयर की थी एक ग्रुप में, और वहाँ हमारे मित्रों ने पूछा था कि मैं कैसे ट्रेड कर रहा हूँ। हालांकि मैंने कुछ स्क्रीनशॉट डाले थे प्रॉफिट के। तो दोस्तों, इसमें मैंने बताया था कि डबल जीरो की Strikes मैं देखता हूँ, तो कुछ इस तरीके से जैसे बाज़ार ओपन होता है, Banknifty ओपन होती है, एक मिनट का ये चार्ट है, एक मिनट के चार्ट पे ही मैं मॉनिटरिंग करता रहता हूँ। तो डबल जीरो की जो Strikes होती हैं, जैसे चालीस हज़ार सात सौ, चालीस हज़ार आठ सौ, चालीस हज़ार नौ सौ, इकतालीस हज़ार, इकतालीस हज़ार सौ, ऐसे आप लाइन ड्रॉ करके रख लीजिए। जहाँ भी Banknifty जाए वहाँ लाइन ड्रॉ करके रख लीजिए। अब इससे होता क्या है कि आपके पास लेवल मार्क हो जाते हैं। उसके बाद जैसा आप ये देख रहे हैं, ये consolidation देख रहे हैं, ये consolidation जैसे इसके आसपास होता है। तो consolidation के बाद जब ये ग्रीन कैंडल बनती है, जो आप ये वाली ग्रीन कैंडल अगर देख रहे हैं, ये वाली ग्रीन कैंडल ये यहाँ से लेके नीचे तक आया, एक मिनट ये हिल रहा है, ये यहाँ से नीचे आया। नीचे आने के बाद जिसने ये डिमांड कैंडल बनाई, डिमांड कैंडल बनाने के बाद ये दो कैंडल मैं बता रहा हूँ, ये डिमांड कैंडल बनाई, मतलब कि ये यहाँ पे एक बार इसने लो बनाया था, उसके बाद यहाँ फिर से इसने यहाँ डिमांड दिखाने की कोशिश की, ग्रीन बनाने की कोशिश की, और जैसे ही इस कैंडल ने ये तीन कैंडल का consolidation दिखाया तो यहाँ इसके हाई पर आप एक बाय ऑर्डर ले सकते थे। कुछ इस तरीके से ट्रेड मैं करने की कोशिश करता हूँ डबल जीरो वाली Strikes पे। और जो स्टॉप लॉस होता है वो नियरेस्ट जो कैंडल लो होती है उसका एसएल होता है। जैसे कि ये इसका लो है 40858, तो ये लो, लो जो होता वो एसएल हो जाता, या इस रेड कैंडल का लो 40870 वो मेरा एसएल हो जाता। तो इस तरीके से ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। और इसके बाद, इसके बाद आप अपना टारगेट एक मिनट का या अपने मोमेंटम के हिसाब से रख सकते हैं। दोस्तों, scalping करने की कोशिश करता हूँ, जो पैसा मिल जाए वो अच्छा लगता है। इसी तरह एक ट्रेड हमने यहाँ लिया था, एक ट्रेड हमने इस कैंडल पे लिया था, जब ये, जबकि ये, जबकि ये इकतालीस हज़ार, इकतालीस हज़ार के बाद दोस्तों यहाँ पर ये इकतालीस हज़ार से नीचे आई और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनाई। तो यहाँ हमने एक ये छोटा सा स्टॉप लॉस मानकर यहाँ एक बुल, अ, पुश ट्रेड लिया था, तेजी का ट्रेड एक लिया था, कॉल के ही ट्रेड लिए थे। इसके बाद एक ट्रेड हमने लो साइड में लिया था, जब ये काफ़ी तेज़ नीचे आ गया था, काफ़ी तेज़ नीचे आने के बाद ये चालीस हज़ार आठ सौ, ये ट्रेड तो मिस हो गया था, ये जबकि एक ट्रेड बन रहा था, लेकिन यहाँ एक ट्रेड किया था जब ये नीचे से पुल हुआ था। तो दोस्तों ये एक स्ट्राइक है, यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, तो दोस्तों यहाँ एक ट्रेड लिया था इस कैंडल पर, जैसा कि ये नीचे से पुल डाउन होके तेजी की तरफ जा रहा था, तो ये जो कैंडल है जिसको मैं कलर मार्क कर रहा हूँ, ये ग्रीन और ग्रीन के बाद ये रेड, रेड कैंडल ने पुश दिखाया, एक मिनट की रेड कैंडल ने पुश दिखाया कि हाँ ये नीचे की तरफ से पुल बैक आ रहा है, तेजी का पुल बैक आ रहा है। तो यहाँ एक ट्रेड हमने बिल्कुल लिया था और इसमें हमने दो मिनट में ही प्रॉफिट बुक किया था। जब ये रेड बनने लगी थी तो हम निकल गए थे। तो दोस्तों प्रॉफिट का टारगेट तो आप अपना रख सकते हैं, लेकिन एंट्री का टारगेट मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरीके से मैं डबल जीरो वाली Strikes पे एक एंट्री लेने की कोशिश करता हूं। डबल जीरो वाली Strikes पे जो भी होवरिंग होती है उस होवरिंग को, उस होवरिंग को जो भी आसपास में ट्रेड कर रहा होता है उस ट्रेड को मैं देखता हूं और उसके बाद मैं उसमें एंट्री लेने की कोशिश करता हूं। Thank you.